आज मैं आपको बना के दिखाऊंगा 12V DC से एक मोबाइल चार्चर तो फ्रेंड्स उसमें हमें किस-किस मेटेरियल की जुरूप पड़ेगी तो वह इस प्रकार है सबसे परहे तो 12V की एक बैटरी चाहिए हमें 12V की बैटरी है उसके बाद कनेक्टर करने के लिए USB केबल चाह चाहिए और सबसे मेन है जो वह यह है हमें एक 5V IC चाहिए जो की आउटपुट देगा हमें और उसके बाद टेस्टिंग के लिए मोबाइल चाहिए और एक बोर्ड चाहिए तो चलिए सुरू करते हैं तो सबसे कहले मैं आपको बताना चाहूँगा इसका सर्किट जिस प्र बीच वाले जो पीन है उसको मैंने ग्राउंड कर दिया और लास्ट वाली पीन से हमें आउटपुट मिलेगा जो सीधा मोबाइल में जाएगा तो दोस्तों यह इसका सर्किट हुआ अब बनाते हैं ट्रैक्टिकल तो सबसे पहले मैं बोर्ड लेता हूं यह हमारा जो IC है य यह मैं इसको कनेक्ट करने वाला हूं यह है अगर आपको नजर आ रहा हो यह 7805 तो यह इस प्रकार लगेगा कि यह हमारा इसी लग गया प्लस पॉइंट हमारा पहला है तो यह वाला हमारा पहला पॉइंट हुआ चलिए बैंटरी को कनेक्ट कर देते हैं को जेते पाइन, बजए ठींट गिनी दिंट/. बाहे लगे शवड़े लगा य लगे ए reach बाह मुवखनों, पगे वगे प्लास 1 बneड़े वाद्ब़ी को साव्नकशा बटे जिएर सबFrnd पॉज है कि अचे हैं अबखवार कि अचाई प्रेवार कि अचे हैं अचे हैं अचे तेमा सब्सक्राइब के अचे हैं यह हो गया मेरा पहला पॉइंट पहला पॉइंट हमारा स्वोडर हो चुगा है अब बात करते हैं न्यूड्रल की इसको बीच में जोड़ेंगे इसको बीच में जोड़ेंगे अब आउट्पुट के लिए इसको यूएस्बी को यूज़ करेंगे इसको बीच में जोड़ेंगे इसको बीच में जोड़ेंगे दो इसको hmm इसको बीच में पोलब इसको ग्रॉंशो बीच में इसको यूज़ इसको में डाउडेंगे यूण के इसको ज़यूच इसको चुबान ज़गे कि अब टेस्टिंग के लिए शुरू करते हैं तो दोस्तों टेस्टिंग करते हैं इसकी देखें कि नाइन वोल्ट सुरी बारा वोल्ट बैटरी है और इसके जो किनेक्शन है यह आप देख रहे हैं यह दोनों पिन्स है इसके बैटरी के जो कनेक्शन रेड़ वायर को मैंने पस्ट पे लगाया ग्राउंड कर दिया न्यूटर को और आउट्पूट मैंने रेड़ वायर से इस तरफ लिया तुम्हें एक बार आपको इसका चित्रे दिखा दूँ यह इसका डाइग्राम है प्लस पॉइंट पहली पिन से ग्राउंड कर दिया दूसरी पिन और तीसरे पिन से आउट्पूट और सिधा मोबाइल में चलिए दोस्तों कनेक्शन हो चुके हैं अब टेस्टिंग करते हैं कि देखिए कि करते हैं इसकी टेस्टिंग कि मैंने लगा दिया अभी देखिए कि यह देखिए दोस्तों यह वर्क कर रहा है कि देखिए तो इस तरह से आप 5 वल्ट आइसी से 12 वल्ट बैटरी से आप एक चार्जिंग बना सकते हैं बहुत अच्छी तरह किसे कर दोस्तों यह था एक प्रैक्टिकल जो कि सेक्सेस पूल रहा दोस्तों मेरे सारे वीडियो इस हंदी में आते हैं तो आगे की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलते है के लिए वीडियो में धन्यवाद जाहेंद बस्तों में बस्तों में आप में टूले और दोस्तों में आप में आप टो हमा बढ़ आपोन सब्सक्राइब कर रहा हैं।